India और इंग्लैंड के मैच के अंदर India की बैटिंग समाप्त हो चुकी है और अब कुछ ही क्षणों में इंग्लैंड जो है बैटिंग करने आएगा। मैंने आपको पहले भी कहा था कि India ने अपना बदला लेना है और वो बदला 2019 का है। आज जो India ने स्कोर किया है वो स्कोर है दो सौ उनतीस। दो सौ उनतीस रन पे आज ने India की जो है पारी सिमट गई। अब इंग्लैंड को 230 रन चाहिए जीतने के लिए। आप, आप सभी लोग मेरे साथ प्रार्थना करें कि भारत ये मैच जीत जाए, क्योंकि भारत ये मैच जीतकर नंबर वन, अ, पोजीशन पे पहुंच जाएगा। अभी तक भारत ने पांच मैच खेले हैं, पांच के पांच मैच भारत जीत चुका है। ये छठा मैच है और छठा मैच बड़ा ही महत्वपूर्ण है आज जो लखनऊ के एक स्टेडियम में हो रहा है। और इस समय दर्शकों की बात करें तो जितने दर्शक स्टेडियम में हैं उससे कई गुना दर्शक जो है इस समय अपने टीवी स्क्रीन्स पे, अपने, अ, हॉटस्टार ओटीटी प्लेटफॉर्म के ऊपर इस मैच को देख रहे हैं। बस अगर इतने लोग सभी मिलकर प्रार्थना करें तो हमारा भारत जरूर जीतेगा। और हमें पूरा विश्वास है अपनी भारत की गेंदबाजी के ऊपर कि आज हमारे जो गेंदबाज हैं आज उनका, अ, सही, अ, जो इम्तिहान होगा कि हमारे गेंदबाज आज कैसे जो है इंग्लैंड को रोकते हैं, क्योंकि रन ज़्यादा नहीं है लेकिन ये जो पिच है ये बॉलर्स के लिए एक बड़ी अच्छी पिच है जो शुरुआत में कमेंटेटर्स बता रहे थे। तो अब वक्त हमारे बॉलर्स के हाथ में है और बॉलर्स के लिए एक बहुत बड़ा इम्तिहान है ये मैच किस तरह से जीता जाए, क्योंकि दो सौ उनतीस रन, रन तो ज़्यादा नहीं है लेकिन इस मैच को जीतना बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि छः के छः मैच फिर India जीत जाएगी। और आज का मैच इंग्लैंड के साथ है। कुछ ही देर में इंग्लैंड बैटिंग करने आएगा। भारत ने आज अपनी पारी में दो सौ उनतीस रन लगाए, जिसमें रोहित शर्मा के आज सबसे ज़्यादा रन थे, सत्तासी रन रोहित शर्मा जी ने आज लगाए और एक बॉल के ऊपर वो कैच हो गए, जिन्होंने कैच किया बड़ा ही ज़बरदस्त कैच उनकी तरफ से हुआ और एक इम्पॉसिबल कैच था जो रोहित शर्मा जी का आज हुआ। लेकिन चलिए, बड़े अच्छी पारी खेली सभी ने। सूर्य कुमार यादव भी चालीस से ज़्यादा रन मार गए और एक अच्छा उन्होंने भी लास्ट के समय को जो है संभाला और दो सौ उनतीस रन तक पहुंचाया। चलिए आप लोग इन, अब इंतज़ार करें दूसरी बैटिंग का और साथ में प्रार्थना करें कि भारत ये मैच जीतना चाहिए। राम राम, श्री सत्य सनातन धर्म की जय।